दिल्ली सरकार के मंत्री कैलाश कैलोज जी इस वक्त हमारे साथ हैं कैलाश जी आप अर्विन केजवाल के परिवार से मिलकर आए हैं क्या कुछ बात चीत हुई आपकी? हमने यही कनवे किया और यही बताना चाहा कि हम हम अर्विन केजवाल जी के साथ और पूरे परिवार के साथ हम बिलकुल हर समय में हर शन उनके साथ खड़े हैं और हम नहीं पार्टी कारे करता हैं लेकिन पूरी दिल्ली और पूरा देश उनके साथ है ED की कारवाई लोकसभा चुनाओं से पहले हुई है इसे आप कैसे देख रहे हैं और लगातार अगर हम बात करें तो ED शकंजा कस्ती रही कई बात समन दिये कि अर्विन केजवाल पेश नहीं हुए देखे मेरे क्याल से कहीं ना कहीं ये चीज सब को समझ में आ रही है और दिख रही है कि यह जितने भी तमाम केश चल रहे हैं चाहिए वो अर्विन केजवाली खिलाफ हैं चाहिए मनिसुद्य खिलाफ है उनको रोकने उनको समन करने का उनको प्रेशराइज करने का केश बनाने का एक ही मकसद है किस प्रकार से आप आपनी पार्टी को रोका जाए किस प्रकार से अर्विन केजरिवाल जी जो एक बहुत लोग प्री है और बहुत डैनमिक नेता है उनको रोका जाए आम आदिनी पार्टी आज के दिन एक नाशनल पार्टी है वो जिस स्पीड से बढ़ रही है उसको कैसे रोका जाए ये मकसद कैला जी अगर हम बात करें देखिए कथिश शराब गोटाला एडी ने कोट में ये कह दिया कि सरगना अर्विन केजरिवाल हैं वही इस पूरे मामले को लीट कर रहे थे और गोवा चुनाओं में इस शराब गोटाले का पैसा आप लोगों ने इस्तमाल किया अगर यतनी सारी चीज तो वह पैसा गया कहां एक भी पैसा किसी के यहां आज तक रेकावर नहीं हुआ सीम ओप की यहांकल रेड वहिए वहां कुछ नहीं वा मनिज जी के यहां रेड वह हुए वहां कुछ नहीं मिला तो यह सब मैंने कहा कि यह सब सारी चीजे नहीं साजिश है किस प्रकार से अर्विन केज़डीभाल को आँम आज पार्टे को रोक रोख से आखरी सवाला कैलाश जी पहले से आपके तीन बड़े नेता जेल में है और अर्विंद केजरिवाल जी के उपर गिरफतारी के सकते हैं तलवाल लटकरी है तो आप लोगों का प्लान बी क्या है सरकार कैसे चलेगी जहां भी सेम साब है वहीं से सरकार चलेगी इसमें हमें कर दो